नमस्कार दोस्तों, Apex Studies के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। लास्ट वीडियो में अपन ने पढ़ा था plant nutrient के बेसिक क्लासिफिकेशन के बारे में। आज की वीडियो में अपन पढ़ेंगे plant nutrient के उन्हीं क्लासिफिकेशन को कंटिन्यू करते हुए कंप्लीट करेंगे। तो बेसिक क्लासिफिकेशन में अपन ने अमाउंट के बेसिस पे और जो सेकंड क्लासिफिकेशन था फंक्शन के बेसिस पे, उन दोनों पे पढ़ लिया था डिटेल में। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर उस वीडियो को भी वॉच कीजिए, फिर इस वीडियो को देखना है। तो आज का क्लासिफिकेशन अपन स्टार्ट करते हैं। न्यूट्रिएंट का जो क्लासिफिकेशन था उसी की बात कर रहे हैं अपन। तो या plant nutrient की बात करें तो जो न्यूट्रिएंट का क्लासिफिकेशन था दो बेसिस पे अपन ने पढ़ लिया था। एक कौन सा, अमाउंट के बेसिस पे, और सेकंड फंक्शन के बेसिस पे। जो नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है आज के, वो बेसिक क्लासिफिकेशन है, इतने ज्यादा बड़े क्लासिफिकेशन नहीं होंगे, छोटे छोटे क्लासिफिकेशन है, तो उन्हीं के बारे में नेक्स्ट क्लासिफिकेशन लेते हैं। देखो नेक्स्ट क्लासिफिकेशन बहुत छोटा क्लासिफिकेशन है। थर्ड क्लासिफिकेशन की अगर अपन बात करते हैं तो क्लासिफिकेशन है on the basis of charge. Charge के बेसिस पे अगर न्यूट्रिएंट को क्लासिफाइड करते हैं तो न्यूट्रिएंट बेसिकली दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट कुछ ऐसे होते हैं जो पॉजिटिव चार्ज होते हैं, सेकंड कुछ ऐसे होते हैं जो नेगेटिव चार्ज होते हैं। ध्यान रखने वाली बात है, कुछ ऐसे होते हैं जो पॉजिटिव चार्ज होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो नेगेटिव चार्ज होते हैं। जो पॉजिटिव चार्ज होंगे इस कैटेगरी में आएंगे, पॉजिटिव चार्ज आयन में आएंगे, और negative charge negative charge ion में आएंगे। अब यहां से एक क्वेश्चन और बनता है, उसको भी अपन देख लेते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि जो plant nutrient का अपटेक करता है वो किस फॉर्म में अपटेक करता है, यानी फॉर्म ऑफ अपटेक। तो फॉर्म कौन सी होती है? फॉर्म होती है आयोनिक फॉर्म। कौन सी होती है? आयोनिक फॉर्म होती है। और सेकंड टर्म में बोले अपन कि इनऑर्गेनिक फॉर्म होती है। हमेशा प्लांट किस फॉर्म में न्यूट्रिएंट का अपटेक करता है? इनऑर्गेनिक फॉर्म में करता है, कभी भी ऑर्गेनिक फॉर्म में न्यूट्रिएंट का अपटेक नहीं करता है। और इनऑर्गेनिक फॉर्म में भी किस फॉर्म में? आयोनिक फॉर्म में। आयोनिक फॉर्म का मतलब क्या हुआ? या तो cation के रूप में अपटेक करेगा या फिर anion के रूप में, कभी भी न्यूट्रल चार्ज के रूप में अपटेक नहीं करेगा। किसकी फॉर्म में करेगा? या तो cation की फॉर्म में या फिर anion की फॉर्म। अब इन्हीं को अपन आगे लेते हुए पढ़ेंगे कौन से cation में लेगा, कौन से anion में लेगा।
तो क्वेश्चन क्या बना, plant nutrient का अपटेक किस फॉर्म में करता है? इनऑर्गेनिक फॉर्म में। इनऑर्गेनिक फॉर्म के बारे में फर्स्ट और जो सेकंड वीडियो था soil साइंस का उसको देखना, उस वीडियो में अपन ने डिस्कस किया था डिटेल में कि प्लांट इनऑर्गेनिक फॉर्म में अपटेक क्यों करता है, ऑर्गेनिक फॉर्म में क्यों नहीं करता, क्या क्या लिमिटेशन है, क्यों ऑर्गेनिक मैटर का यूज किया जाता है अगर प्लांट इनऑर्गेनिक में अपटेक करता है। तो उन सब चीजों को अपन ने डिटेल में फर्स्ट और सेकंड वीडियो में डिस्कस किया था। आज की वीडियो में अपन डिटेल में नहीं जाएंगे, आज अपना मेन टॉपिक रहेगा कि आयनिक फॉर्म में अपटेक कैसे करता है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं अपने 17 essential nutrient कौन कौन से हैं। अगर इन न्यूट्रिएंट में अपन बात करते हैं तो तीन न्यूट्रिएंट है बेसिक न्यूट्रिएंट, कौन कौन से? सी एच ओ, जिनको प्लांट कहां से लेता है? एयर और वाटर से। तो इनकी तो अपन बेसिकली यहाँ पे बात नहीं करेंगे, जिनसे soil से अपटेक करता है उन्हीं की बात करेंगे। तो 17 में से अगर ये तीन चले गए तो आपके पास बच गए 14 न्यूट्रिएंट। इन 14 न्यूट्रिएंट में कौन से कैटायनिक फॉर्म में और कौन से एनायनिक फॉर्म में लेगा उनकी बात करेंगे। ऑल्दो इनकी भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे अभी इनकी बेसिकली अपन बात नहीं कर रहे क्योंकि इनका soil से अपटेक नहीं करता है, एयर और वाटर से अपटेक होते हैं basic nutrient C H O, carbon, hydrogen और ऑक्सीजन। अब इसके अलावा अगर अपन बात करते हैं तो तीन तो होते हैं प्राइमरी न्यूट्रिएंट। कौन कौन से प्राइमरी न्यूट्रिएंट होते हैं? तीन, एन, पी और के, यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। इसके अलावा तीन न्यूट्रिएंट होते हैं सेकेंडरी न्यूट्रिएंट, कौन कौन से? कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। रिमेनिंग जो न्यूट्रिएंट बच गए आपके वो कौन से होते हैं? माइक्रो न्यूट्रिएंट। तो तीन बेसिक हो गए, तीन प्राइमरी और तीन सेकेंडरी, तो टोटल कितने हो गए? 9 न्यूट्रिएंट हो गए। टोटल अपने एसेंशियल कितने थे? 17। तो आपके पास में माइक्रो न्यूट्रिएंट कितने हो गए? 8 आपके क्या हैं? माइक्रो न्यूट्रिएंट। अब कौन से हैं वो 8 माइक्रो न्यूट्रिएंट? अगर उनकी बात करें तो अपन यहाँ पे अपने पास में आता है सबसे पहले, अगर अपन cation की बात करें तो cation में कौन कौन सा आता है आपके पास में? कॉपर आता है, आयरन आता है, जिंक आता है, मैंगनीज आता है, इसके अलावा निकल आता है। 5 न्यूट्रिएंट हो गए। अब बच गए 3 न्यूट्रिएंट। 3 कौन से होते हैं? जो एनायनिक होते हैं। इनके बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे कौन कौन से होते हैं तीन। और जो तीन और रिमेनिंग है वो कौन कौन से है? क्लोराइड है, बोरोन है और मोलिब्डेनम। टोटल ये कितने हो गए? 14 प्लस 3 कितने हो गए? 7। अब इनकी बात करते हैं अपन, कौन सा कैटायनिक फॉर्म में होता है, कौन सा एनायनिक फॉर्म में होता है। सबको पता है नाइट्रोजन का प्लांट अपटेक किस फॉर्म में करता है? नाइट्रोजन का अपटेक करता है नाइट्रेट की फॉर्म में मेनली, इसके अलावा अमोनिकल फॉर्म में। ठीक है, तो यहां पे देखो नाइट्रोजन किस फॉर्म में अपटेक करता है प्लांट?
नाइट्रेट के ऊपर माइनस लगा हुआ है और अमोनिया के ऊपर प्लस। तो अपन बोल सकते हैं कि नाइट्रोजन होता है उसको वो कैटायनिक फॉर्म में भी अपटेक करता है और एनायनिक फॉर्म में भी अपटेक करता है। anion में नाइट्रेट की फॉर्म में, cation में अमोनिया की फॉर्म। इसके अलावा अगर अपन बात करते हैं तो फॉस्फोरस, फॉस्फोरस को प्लांट किस फॉर्म में अपटेक करता है? H two P O four minus, H P O four two minus, मुख्य रूप से H two P O four minus की फॉर्म में अपटेक करता है या H P O four two minus, तो दोनों के ऊपर माइनस चार्ज है, इसका मतलब फॉस्फोरस किसमें? एनायनिक फॉर्म में हो गया। पोटेशियम को अपटेक करता है के प्लस में, तो पोटेशियम किसमें हो गया? कैटायनिक फॉर्म में। कैल्शियम को सी ए टू प्लस, तो कैल्शियम प्लस आ गया तो cation. मैग्नीशियम की बात करें तो एम जी टू प्लस में, तो ये भी cation हो गया। इसके बाद में सल्फर की बात करें तो S O four two minus मुख्य रूप से होता है, कुछ कभी-कभी SO फोर माइनस भी होता है। तो यहाँ पे सिंबल किसका रहा है? नेगेटिव का, तो सल्फर एनायनिक फॉर्म में अपटेक होता है। कॉपर की बात करें अपन तो कॉपर को अपटेक करता है plant C U two plus में, प्लस आ रहा है तो ये भी cation हो गया। आयरन की बात करें तो एफ ई टू प्लस और एफ ई थ्री प्लस दोनों में होता है, मुख्य रूप से एफ ई टू प्लस, तो यहाँ पे ये भी क्या है, टू प्लस आ रहा है तो कैटायनिक फॉर्म आ गई। जिंक की बात करें तो जेड एन टू प्लस की फॉर्म में ये भी cation आ गया। मैग्नीज की बात करें तो एम एन टू प्लस मुख्य फॉर्म होती है, तो ये भी किसमें आ गया, कैटायनिक फॉर्म में आ गया। निकल की बात करें तो एन आई टू प्लस, तो ये भी किसमें आ गया, cation में। इसके अलावा क्लोराइड की बात करें तो सी एल माइनस माइनस आ गया तो ये एनायनिक फॉर्म में आ गया। इसके अलावा बोरोन, बोरोन के लिए बहुत सारी फॉर्म में आती है। मुख्य रूप से अगर अपन बात करें तो आपके पास में आती है H three B O three minus भी आती है। इसके अलावा H two B O three minus आती है। यहाँ पे ये न्यूट्रल फॉर्म भी होती है, H three B O three का न्यूट्रल फॉर्म में भी आता है। इसके अलावा एकमात्र ऐसा न्यूट्रल है जो न्यूट्रल फॉर्म में भी अपटेक कर सकता है, वहां पे राइट आंसर होगा बोरोन। बोरोन न्यूट्रल फॉर्म में भी अपटेक किया जाता है। बाकी सारे न्यूट्रिएंट देखना या तो cation की फॉर्म में या फिर anion की फॉर्म में, लेकिन मुख्य रूप से जो फॉर्म होती है वो क्या होगी, H two B O three minus होगी। इसके अलावा H two B four O seven two minus, ये फॉर्म भी बहुत ज्यादा अपटेक की जाती है। तो अपन बात करें बोरोन भी क्या है, एक anion है। मोलिब्डेनम की बात करें तो M O O four two minus, तो ये भी क्या है, anion है। तो सभी न्यूट्रिएंट को अपन ने यहाँ पे डिस्कस किया। अब यहाँ से दो क्वेश्चन सॉल्व होते हैं अपने, कौन से, कि plant nutrient को अपटेक किस फॉर्म में करता है। देखो सभी न्यूट्रिएंट को देखो, एक बोरोन को छोड़ दो, बोरोन की एक फॉर्म वो भी, बाकी सारी फॉर्म तो एनायनिक फॉर्म में। तो बोरोन को छोड़कर अगर बाकी सभी न्यूट्रिएंट को देखें तो सारे किस फॉर्म में अपटेक करता है प्लांट, या तो पॉजिटिव चार्ज के रूप में या फिर नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज का मतलब हो गया पॉजिटिव भी आयन है और नेगेटिव भी आयन है, तो फॉर्म कैसी होगी, आयोनिक फॉर्म। तो प्लांट हमेशा न्यूट्रिएंट का अपटेक करता है आयोनिक फॉर्म।
इसके बाद में अपन ने देख लिया डिटेल में कि कौन से न्यूट्रिएंट को किस फॉर्म में मुख्य रूप से अपटेक करता है। ज्यादातर जो क्वेश्चन आते हैं फॉस्फोरस के क्वेश्चन आते हैं कि फॉस्फोरस की मुख्य फॉर्म कौन सी होती है, S, S two P O four minus, ठीक है, ये एनायनिक फॉर्म है। इसके अलावा मोलिब्डेनम की पूछी जाती है, तो मोलिब्डेनम की क्या है, H O O four two minus form होती है। बोरोन की भी बहुत बार आती है, ध्यान रखने वाली बात है। अब यहां से क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन बनता है कि which nutrient are uptake in both of the form. Both of the form का मतलब पॉजिटिव के रूप में भी अपटेक होगा और नेगेटिव भी। सभी न्यूट्रिएंट को देखो, जैसे मोलिब्डेनम नेगेटिव है, फॉस बोरोन है, या तो न्यूट्रल नेगेटिव है, chlorine negative, positive, positive, negative, यानी हर न्यूट्रिएंट क्या होता है, या तो पॉजिटिव में अपटेक होगा या नेगेटिव में। लेकिन एकमात्र नाइट्रोजन ऐसा न्यूट्रिएंट है जो पॉजिटिव में भी अपटेक होता है और नेगेटिव में भी अपटेक होता है। नाइट्रेट कौन सी है आपकी नेगेटिव फॉर्म, अमोनिकल कौन सी है पॉजिटिव फॉर्म। अपन ने पहले डिस्कस कर लिया था, नाइट्रोजन दोनों फॉर्म में अपटेक होता है। तो यहां से क्वेश्चन बनता है कि नाइट्रोजन का अपटेक कौन से फॉर्म में होता है। नाइट्रोजन का anion में भी होता है और cation. मुख्य रूप से नाइट्रेट का अपटेक होता है तो मुख्य रूप से anion की फॉर्म में होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो cation में अपटेक नहीं कर पाएगा, cation में भी अपटेक होता है। अमोनिकल फॉर्म मेनली जैसे पोटेटो हो गया या फिर अपने राइस वगैरह हो गया, इनमें ज्यादातर यूज होता है। रिड्यूस कंडीशन की बात आती है, वहां पे ज्यादातर आपका अमोनिकल फॉर्म को यूज किया जाता है। ऑक्सीडाइज कंडीशन में आपके नाइट्रेट फॉर्म को यूज किया जाता है। तो क्वेश्चन बनता है कि कौन सा न्यूट्रिएंट दोनों फॉर्म में अपटेक किया जाता है, तो नाइट्रोजन न्यूट्रिएंट का दोनों फॉर्म में अपटेक होता है। और कौन सा फॉर्म न्यूट्रल फॉर्म में अपटेक किया जाता है या कौन सा न्यूट्रिएंट न्यूट्रल फॉर्म में, तो वहां पे बोरोन आप आंसर कर सकते हो। दो क्वेश्चन आपके सॉल्व हो चुके हैं। नेक्स्ट अगर आपके क्लासिफिकेशन की जाते हैं तो वो आता है metal के बेसिस पे कि कौन सा न्यूट्रिएंट metal है और कौन सा non metal है। एक बेसिक रूल है कि metal सारे पॉजिटिव चार्ज आयन होते हैं और जो non metal होंगे वो कौन से होंगे, सारे नेगेटिव चार्ज। बेसिक रूल है पॉजिटिव चार्ज सभी कौन से होंगे, metal होंगे, और नेगेटिव चार्ज सभी कैसे होंगे, non metal. अब इनमें कुछ चीजें आपको ध्यान में रखने वाली वह बात है, जैसे कौन सी, जैसे अपन बात करें पॉजिटिव में तो नाइट्रोजन पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में आता है, लेकिन नाइट्रोजन एग्जाम्पल है non metal का, चाहे कोई भी फॉर्म हो, नाइट्रोजन हमेशा एग्जाम्पल होगा non metal का। अब सभी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे मोलिब्डेनम भी एक अपवाद है। मोलिब्डेनम के ऊपर चार्ज कैसा है, नेगेटिव चार्ज है, लेकिन मोलिब्डेनम कैसा होता है, metal होता है। बाकी सबके लिए नॉर्मल कॉन्सेप्ट है। सल्फर नेगेटिव चार्ज है तो non metal, potassium positive charge है metal, कैल्शियम पॉजिटिव चार्ज है metal, मैग्नीशियम पॉजिटिव चार्ज है metal, जिंक पॉजिटिव चार्ज है metal, ऐसे ही क्लोरीन नेगेटिव चार्ज है non metal, इसके अलावा बोरोन non metal, ठीक है। तो ऐसे आप डिफाइन कर सकते हो या याद कर सकते हो जैसे कि जिनके ऊपर भी प्लस चार्ज है वो सारे metal होंगे, जिनके ऊपर भी माइनस चार्ज है वो सारे non metal होंगे। ध्यान रखने वाली बात है दो न्यूट्रिएंट के लिए, नाइट्रोजन और मोलिब्डेनम। नाइट्रोजन के ऊपर दोनों चार्ज होने के बाद भी वो non metal है, मोलिब्डेनम के ऊपर नेगेटिव चार्ज होने के बाद भी वो metal है। ठीक है, तो ये अपवाद की श्रेणी में अपन इनको ले सकते हैं। ये आपके दो के जो क्लासिफिकेशन थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन की तरफ अपन चलते हैं। तो नेक्स्ट क्लासिफिकेशन अपन लेंगे on the basis of mobility. Mobility के बेसिस पे न्यूट्रिएंट को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो mobility के बेसिस पे जो न्यूट्रिएंट होते हैं इनको बेसिक दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक mobility होती है प्लांट के अंदर, दूसरी mobility होती है soil के अंदर। तो अपन बोल सकते हैं on the basis of mobility, mobility के बेसिस पर न्यूट्रिएंट कितने टाइप के होते हैं। तो देखो सबसे पहले mobility के मतलब होता है चालकता, यानी अपन बात कर रहे हैं कि प्लांट जो न्यूट्रिएंट है soil में एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो ये भी mobility है, या फिर ये प्लांट के अंदर ही एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो ये भी mobility है। तो mobility कहाँ हो सकती है? soil में भी हो सकती है और प्लांट में भी हो सकती है। किसकी mobility होगी? न्यूट्रिएंट, जैसे नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, पोटेशियम हो गया। इन न्यूट्रिएंट की soil और प्लांट में दोनों में अलग अलग जगह mobility होती है। हर एक न्यूट्रिएंट जो soil में मोबाइल हो, प्लांट में मोबाइल हो, ऐसा जरूरी नहीं है। तो इसी प्रकार जो न्यूट्रिएंट प्लांट में मोबाइल है वो soil में भी मोबाइल हो, ऐसा जरूरी नहीं। अब इसी क्लासिफिकेशन को अपन आगे ले जाते हुए पढ़ेंगे तो आगे अपन देखते हैं कि soil के अंदर कौन से मोबाइल है और कौन से नॉन मोबाइल है, ऐसे ही प्लांट के अंदर कौन से मोबाइल है और कौन से नॉन मोबाइल है। तो अपन सबसे पहले अपन बात करते हैं soil में mobility के बेसिस पर कौन क्या क्या क्लासिफिकेशन है, और ऐसे ही अपन सेकेंडरी देखेंगे प्लांट के अंदर mobility के बेसिस पे क्या क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो आज के अपने इनमें स्टार्ट करते हैं कि जो soil के अंदर मोबाइल है, या अपन बात कर सकते हैं हाईली मोबाइल, तो हाईली मोबाइल न्यूट्रिएंट कौन से हैं soil के अंदर और प्लांट के अंदर कौन से हैं, इनकी बात अपन बाद में करेंगे। पहले soil की पढ़ लेते हैं। देखो soil के पार्टिकल के ऊपर कौन सा चार्ज होता है अपने को पता है, नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये अट्रैक्ट किसको करेगा? ये करेगा पॉजिटिव चार्ज आयन को। पॉजिटिव चार्ज आयन को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा और बाइंड कर लेगा। जैसे अपन बात करते हैं, एग्जांपल लेते हैं, ये मार्कर है।
माना ये मार्कर नेगेटिव चार्ज है तो ये अपने चारों तरफ बाइंड किसको करेगा, किसको आकर बांध लेगा, पॉजिटिव चार्ज को। तो पॉजिटिव चार्ज सारे यहाँ पे बंध गए, बाइंड हो गए, तो मार्केट में खुले कौन घूम रहे हैं, नेगेटिव। जो खुले हैं वो चल सकते हैं, उनमें चालकता होगी, और जो बंधे हुए हैं उनमें चालकता नहीं होगी। तो अपन बोल सकते हैं कि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आयन सारे soil के पार्टिकल से बाइंड हो गए। mobility यहाँ पे soil पे पड़ रहे हैं, प्लांट में नहीं पड़ रहे हैं, soil में पड़ रहे हैं, तो soil के ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा तो पॉजिटिव चार्ज सबको बाइंड कर लेगा। तो अपन बोल सकते हैं कि हाईली मोबाइल कौन से होंगे, नेगेटिव चार्ज आयन होंगे, जिनके ऊपर भी माइनस सिंबल होगा। अपन ने प्लस माइनस सिंबल सभी का देख लिया, जिनके ऊपर भी माइनस सिंबल होगा वो soil के अंदर हाईली मोबाइल होंगे। क्या रीजन है इसका हाईली मोबाइल होने का, वो आपको पता लग गया कि soil के ऊपर चार्ज कैसा था, नेगेटिव। पॉजिटिव चार्ज को ये क्या कर लेगा, अपने चारों तरफ बांध लेगा। अब बंधा हुआ है तो वो कहीं जा नहीं पाएगा, तो जाएगा कौन, जो खुला है, और जो खुला कौन है यहाँ पे, नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज क्या हो गया, हाईली मोबाइल। लेकिन एक अपवाद है, अपवाद क्या है, मैग्नीज। मैग्नीज के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, एम एन टू प्लस, यानी ये पॉजिटिव चार्ज होने के बाद भी soil के अंदर मोबाइल होगा। तो अपन बोल सकते हैं हाईली मोबाइल सारे नेगेटिव चार्ज होते हैं, प्लस मैग्नीज एक अपवाद होगा। ठीक है, अब ऐसे अपन बात करते हैं लेस मोबाइल की, तो लेस मोबाइल कौन से होंगे सारे न्यूट्रेंट, ऐसे न्यूट्रेंट जो पॉजिटिव चार्ज हो, भी जो नेगेटिव चार्ज है वो तो सारे हाईली मोबाइल हो गए, तो लेस मोबाइल कौन से हो गए, सारे पॉजिटिव चार्ज। अब ऐसे ही थर्ड कैटेगरी आती है आपकी इमोबाइल। कौन से होते हैं इमोबाइल? इमोबाइल का मतलब जो चल नहीं सकते। अब यहाँ पे इमोबाइल की बात कर रहे हैं जो चल नहीं सकते, मतलब soil में देखो हाईली मोबाइल क्या करेंगे, बहुत स्पीड से एक जगह से दूसरी जगह चल जाएंगे, लेस मोबाइल बहुत धीरे धीरे जाएंगे, इमोबाइल होंगे वो जाएंगे ही नहीं। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि बिल्कुल नहीं चलेंगे, वो चलेंगे लेकिन बहुत कम चलेंगे, जो क्या होगी काउंटेबल नहीं होती, बहुत कम मात्रा में चल पाते। तो ऐसे कौन से न्यूट्रेंट है जो soil के अंदर इमोबाइल है, तो यहाँ पे आंसर जाएगा फॉस्फोरस और जिंक। फॉस्फोरस और जिंक ऐसे न्यूट्रेंट हैं जो soil के अंदर इमोबाइल। तो आपको याद क्या करना है, केवल ये दो न्यूट्रेंट याद करने हैं, इसके अलावा कुछ याद नहीं करना। इमोबाइल soil के अंदर फॉस्फोरस और जिंक होते हैं। आप इनको जितनी बार रिवाइज करो, बस इनको याद करना है कि फॉस्फोरस और जिंक soil के अंदर इमोबाइल होते हैं। मोबाइल कौन से होंगे या हाईली मोबाइल कौन से होंगे और लेस मोबाइल कौन से होंगे, इनको याद करने की जरूरत नहीं है। soil के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, किसको बांधेगा, पॉजिटिव चार्ज को, तो खुला कौन रहेगा, negative charge. Negative charge highly mobile होगा, प्लस अपवाद है मैग्नीज। तो लेस मोबाइल कौन से हो गए, पॉजिटिव चार्ज, और इमोबाइल कौन से हो गए, फॉस्फोरस और जिंक। अब बात करते हैं अपन प्लांट। देखो प्लांट के सिस्टम में या प्लांट के अंदर एक बार न्यूट्रेंट एंटर हो गया, इसके बाद क्या प्लांट में वो चालक है कि नहीं है, इसके बेसिस पे इनको चार मुख्य कैटेगरी में बांटा है। soil के अंदर तीन में बांटा था, लेकिन प्लांट के अंदर चार में बांटा। तो प्लांट के अंदर जो सबसे पहले कैटेगरी होती है वो सेमी हाईली mobile. Highly mobile nutrient होते हैं प्राइमरी न्यूट्रिएंट, आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है। हाईली मोबाइल कौन से हो गए? प्राइमरी। और प्राइमरी न्यूट्रिएंट कौन से हैं आपके? एनपीके। एनपीके प्लांट में हाईली मोबाइल होते हैं। दूसरी कैटेगरी आती है मॉडरेटली मोबाइल। मॉडरेटली मोबाइल आता है आपके जिंक। याद करने वाला बस केवल एक यही मेन क्वेश्चन है, इसके अलावा इमोबाइल अपन याद करेंगे दोनों में ही, लेकिन यहाँ पे जो मेन क्वेश्चन है वो क्या है? जिंक एक मॉडरेटली mobile plant nutrient. ध्यान में रखने वाली बात है, जिंक क्या है? एक मॉडरेटली मोबाइल, ठीक है। अगर जिंक ऑप्शन में नहीं हो उस सिचुएशन में आप मैग्नीशियम कर सकते हो, ठीक है, पर ध्यान क्या रखना है, जिंक अगर ऑप्शन में नहीं है उस सिचुएशन में आप क्या करोगे? मैग्नीशियम कर सकते हो। अगर अपन बात करते हैं थर्ड कैटेगरी, थर्ड आती है आपकी लेस मोबाइल, जिसको आपको याद नहीं करना है। फोर्थ आती है आपकी इमोबाइल, और इमोबाइल यहां पे क्या होगा? कैल्शियम और बोरॉन। प्लांट के अंदर इमोबाइल क्या होता है? कैल्शियम और बोरॉन, वहीं पे soil के अंदर फास्फोरस और जिंक। अब आपकी कंफ्यूजन होगा कि आप याद तो कर लोगे इमोबाइल कैल्शियम और बोरॉन है, यहाँ पे फास्फोरस और जिंक है, लेकिन कंफ्यूजन यहाँ पे ये हो जाएगा आपके कि soil वाला प्लांट में चला जाएगा, प्लांट वाला soil में चला जाएगा। तो इसको याद करने का एक सिंपल तरीका है, प्लांट के अंदर highly mobile primary plant nutrient होते हैं यानी एनपीके। तो प्लांट के अंदर एनपीके में फास्फोरस भी आ गया, इसका मतलब क्या हुआ? प्लांट के अंदर अगर फास्फोरस हाईली मोबाइल है तो इसका मतलब फास्फोरस प्लांट के अंदर तो इमोबाइल होगा नहीं, तो फास्फोरस और जिंक वाला ग्रुप हमेशा कहाँ चला जाएगा? soil में। रिमेनिंग ग्रुप बन गया कैल्शियम और बोरॉन। आपको दो ग्रुप याद करने, फास्फोरस और जिंक और कैल्शियम और बोरॉन। आपको प्लांट के अंदर हाईली मोबाइल याद है एनपीके, तो फास्फोरस जहां आ गया तो ऐसा तो होगा नहीं कि फास्फोरस प्लांट के अंदर हाईली मोबाइल भी हो गया और इमोबाइल भी होगा, दोनों में से एक ही हो सकता है। तो इसका मतलब फास्फोरस और जिंक वाला ग्रुप soil के लिए है, तो soil में इमोबाइल फास्फोरस और जिंक होता है, प्लांट के अंदर कैल्शियम और बोरॉन। बाकी जो भी बच गया आपके लेस मोबाइल में चले जाएंगे, आपको याद करने की जरूरत नहीं है। हाईली मोबाइल प्राइमरी हो गए, मॉडरेटली मोबाइल जिंक हो गया, लेस मोबाइल अपने को याद करने नहीं है, और इमोबाइल कैल्शियम और बोरोन हो गया। ऐसे ही soil के अंदर अपन ने यहाँ पे याद कर लिया। अब इस प्लांट की mobility के बेसिस पे न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी प्लांट में अलग अलग पार्ट में आएगी, उनको अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में अपन यहीं तक रखने वाले हैं। ज्यादातर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस क्लासिफिकेशन से वो दो ही टाइप के क्वेश्चन आते हैं, या तो इमोबाइल का पूछेगा soil और प्लांट का, या फिर प्लांट के अंदर मॉडरेटली मोबाइल पूछेगा। जिंक इसका आंसर होगा, अगर जिंक नहीं है उस सिचुएशन में आप मैग्नीशियम कर सकते हो। आज की वीडियो में अपन यहीं तक रखने वाले हैं, इसी के साथ अलविदा लेते हैं, धन्यवाद।